जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम यूट्यूब में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session प्रोग्राम में यहाँ देख सकते हैं। Question Session प्रोग्राम के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। Then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और हमेशा आप लोगों से कहता हूं और कहता रहूंगा कि अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी करते रहिए। आइए स्वामी विवेकानंद जी की इस प्रकार से विचार समझें, उनके तजुर्बे को समझें अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं से रिलेट करते हुए। तो देखते हैं यहाँ कि कहते हैं कि जीवन में कभी किसी को कसूरवार कसूरवार नहीं ठहराना ठहराना चाहिए। याद रखिएगा, जीवन में कभी भी किसी को कसूरवार ना ठहराएं।
अच्छे लोग हमेशा खुशियाँ लाते हैं और बुरे लोग हमेशा तजुर्बा। याद रखिएगा छात्रों कि हम प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, हमारे आसपास के वातावरण में बहुत प्रकार से दोस्ती होगी, यारी होगी, किसी प्रकार से त्रुटि हो जाती है तो याद रखिएगा अगर आप अच्छी तरीके से इस बात समझ रहे हैं, इस बात को समझ रहे हैं या किसी प्रकार से कोई अप एंड डाउन्स आ जा रहे हैं लाइफ में, तो किसी को भी कसूरवार नहीं ठहराना है। याद रखना है अच्छे लोग हमेशा क्या लाते हैं, खुशियाँ लाते हैं और बुरे लोग हमेशा तजुर्बा। इसी उद्देश्य और इसी स्मरण मतलब इसी सारी चीज़ों के साथ जो है आपका, ज़्यादा मैं हिंदी बोलता हूँ क्षमा चाहूँगा, ठीक है, तो इसी उद्देश्य के साथ जो है हमें हमारी तैयारी करनी है और साथ में जो है हमें अपना एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का जो हमारा उद्देश्य है उसे पाना हमें अनिवार्य है, मतलब पाना है मतलब पाना है, ठीक है। तो आइए हम चलते हैं विषय की ओर। हमारा विषय चल रहा है भारतीय इतिहास। भारतीय इतिहास में जो है हम कवर कर रहे हैं प्राचीन पोर्शन और मगध साम्राज्य जो है हमारा विषय टॉपिक चल रहा है। सोलह महाजनपद में सबसे शक्तिशाली महाजनपद जो सामने आया वो मगध साम्राज्य है, जिसमें मौर्य वंश के राजा अशोक के बारे में आज अध्ययन करने वाले हैं। इससे पहले chandragupta maurya और बिंदुसार के बारे में अध्ययन हुआ है। जो छात्र पहली बार इस टॉपिक को देख रहा होगा वो जाके पिछला वीडियो देख सकता है, और जो पहली बार इस वीडियो को देख रहा होगा चैनल में आके, तो उसे निवेदन करूंगा कि पहले वो चैनल को सब्सक्राइब करे, बेल आइकॉन दबाए, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और जीएस का सारा पोर्शन जो अभी निरंतर चलने वाला है वो आप लोगों तक के पहले पहुँचे और आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकें, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देख सकते हैं कि यह सोलह महाजनपद का नक्शा है। मैं हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ कि अपना इसे जो है मैपिंग करके बनाइए और जितने भी राज्य एवं उसकी राजधानी है, इन द सेंस के महाजनपद और उसकी राजधानी है, उन्हें याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। किसी प्रकार से कोई कन्फ्यूज़न ना रहे, पेपर हॉल में जो प्रेशर हमारा जो मतलब बन जाता है वो सारा प्रेशर जो है इससे रिलीव हो जाएगा। देन आपको सारी चीज़ें याद आएगी अब अगर आप मैपिंग अकॉर्डिंग सारी चीज़ें याद रखते हैं तो, ठीक है। तो ये रहा हमारा आज का मतलब थॉट, सॉरी आपका टॉपिक। तो टॉपिक में याद रखना है कि आइए कुछ मैं बार बार बोलता हूँ कि कहानी से रिलेट करना है, पिछला पहले रिवाइज करेंगे देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगर शॉर्ट फॉर्म में रिवाइज करें तो chandragupta maurya के बारे में हम जब पढ़ रहे थे तो नंद वंश के राजा महापद्मानंद के बाद आने वाले उनके पुत्र नंद महा सॉरी आपका धनानंद की जो है आपका धनानंद को पराजित करने के बाद chandragupta maurya ने जो है आपका मगध साम्राज्य में मौर्य वंश की स्थापना की। चाणक्य की सहायता से प्रशासन को प्रबल और एकदम बेहतरीन बनाया, ठीक है। इस प्रकार से याद रख सकते हैं, मैं बेहतरीन वर्ड का बहुत यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो प्रबल और बेहतरीन बनाया। उसके बाद जो है आपका इनमें याद रखना है कि इनका प्रशासन बहुत ही बेहतरीन और सुदृढ़ था, और सुदृढ़ होने के साथ जो है आपका चाणक्य जो थे इनके जो है आपका मंत्री रहे। और याद रखना है कि इनके शासनकाल में इनके, इनके शासनकाल के पहले जो है सिकंदर ने आक्रमण किया था और सिकंदर का सेनापति सेल्यूकस निकेटर जो है वो पश्चिम वाले पश्चिम देश के पास जो है रुक गया था, आपका झेलम नदी के पास रुक गया था, आपका व्यास नदी के क्षेत्र में रुक गया था। और आपका उसने अपने राजदूत को भेजा मेगास्थनीज को, और आपका जिसने इंडिका लिखी, जिसमें गुप्त गुप्त काल का अच्छी तरह से वर्णन हुआ है। अब कहानी कुछ इस प्रकार से समझ ले शॉर्ट फॉर्म में अच्छी तरह से कि सेल्यूकस निकेटर जो है आक्रमण किया chandragupta maurya के ऊपर, और chandragupta maurya के ऊपर आक्रमण करने के पश्चात हार गया और अपनी बेटी हेलेना का विवाह जो है chandragupta maurya के साथ कराया। और सेल्यूकस निकेटर के ऊपर दबाव था कि मैंने अपनी पुत्री का विवाह तो करा दिया है, लेकिन कोई व्यक्ति छोड़ दूँ जिससे कि जो है इसके, इसको भी लगे कि आपका मेरे साथ अपना तो कोई है, ठीक है। इस प्रकार से तो मेगास्थनीज इनके समय में राजदूत थे और आपका दरबारी भी थे, जिन्होंने कौन सी बुक लिखी, इंडिका, जिसमें गुप्त सॉरी आपका मौर्य साम्राज्य की विशेष जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। और आपका इन्होंने जैन धर्म धारण किया और जैन धर्म धारण करने के पश्चात भद्रबाहु के नेतृत्व में चले गए कहाँ, कर्नाटक, श्रवण बेलगोला में संलेखना विधि द्वारा इन्होंने अपने जो है आपका प्राण का त्याग कर दिया। उसके बाद इनके पुत्र आते हैं बिंदुसार, जो कि एक आजीवक संप्रदाय के थे, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मोगलीपुत्र कुशाल रहे हैं। और याद रखिएगा छात्रों कि इनके समय में भी एक राजदूत आया था जो कि आपका एंडियोकस, सीरिया नरेश एंडियोकस का राजदूत था, जिसका नाम था डाइमेकस। और डाइमेकस से इन्होंने पूछा कि सीरिया में क्या-क्या प्रसिद्ध है, तो उन्होंने तीन चीज़ें बताई थी, आपका मीठी शराब, अंजीर और आपका दार्शनिक। तो दार्शनिक को छोड़ के सारी चीज़ें आपका डाइमेकस ने इन्हें प्रोवाइड कर दी थे। दार्शनिक हम प्रोवाइड नहीं कर सकते बोले, ठीक है, वो हमारा मतलब हमारे लिए क्या है, बहुत अच्छा धरोहर है जिसको हम दे नहीं सकते। इस प्रकार से याद रखना है। देन उसके बाद याद रखना है कि इनके बारे में विशेषता कि इनके दो पुत्र हुए, ठीक, एक थे आपके सम्राट अशोक और एक थे सुसीम। सुसीम बड़े पुत्र थे और उन्हें जो है आपका कौन सा क्षेत्र मिला था, जम्मू एंड कश्मीर वाला क्षेत्र मिला था शासन करने के लिए, मतलब आपका देखरेख करने के लिए। और आपका अवंती वाला क्षेत्र जो है आपको किन को मिला था, अशोक को मिला था। आइए नक्शे में कुछ इस प्रकार से समझेंगे। ये देखो भैया आगे नक्शा अपने आप, ठीक है। देखो अब बिंदुसार क्या थे, राजा थे भाई, तो राजा थे तो उनके पुत्रों का भी दायित्व तो कहीं ना कहीं बढ़ जाता है, ठीक है। अब नेपोटिज्म मत बोलिएगा इसे, तो एक प्रकार से अगर समझें तो पुत्रों का भी दायित्व कहीं ना कहीं रहेगा ना प्रशासन को अच्छे तरीके से संचालित करने के लिए। तो आपको उसी प्रकार क्या हुआ कि ये वाला क्षेत्र जो था, अवंती वाला क्षेत्र, जो कि याद करो प्यारे बच्चों, आपका हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार ने अपने राजवैद्य को भेज के, जीवक को भेज के यहाँ के राजा चंद्रप्रद्योत का इलाज करवाया था और मैत्री नीति के द्वारा मगध साम्राज्य में सम्मिलित हो गया था, ठीक है। जो पहली बार देख रहा होगा एक बार जरूर जाके देखे, ठीक है। तो आपका ये वाला क्षेत्र जो था किसका था, आपका अवंती वाला क्षेत्र था। अब अवंती वाले क्षेत्र में कौन शासन कर रहा था, अशोक, ठीक है। और यहाँ देख सकते हैं आप जम्मू एंड कश्मीर वाला शासन क्षेत्र किसको मिला है, आपका अशोक के बड़े भाई सुसीम को, ठीक है। तो आपका सुसीम जो है वो अच्छे तरीके से संचालित नहीं कर पाए। क्षमा चाहूँगा, थोड़ा सा गर्मी है, ठीक है, क्षमा चाहूँगा भाई, ठीक। तो सुसीम को मिला था, अब सुसीम संचालित कर नहीं पाए, ठीक है। कहानी बहुत सारी है लेकिन इस प्रकार से याद रखना है शॉर्ट फॉर्म में, हमें शॉर्ट फॉर्म में सारी चीज़ें याद रखना है, पेपर अकॉर्डिंग सारी चीज़ें, ठीक है। तो अब यहाँ बैठे हैं कौन, बिंदुसार। वो बोले अशोक को, भाई जाओ देखो क्या कर रहे हैं बड़े भैया, प्रशासन संभाल क्यों नहीं पा रहे, शासन संभाल क्यों नहीं पा रहे, क्यों विद्रोह हो रहा है, ठीक है। अब अशोक जो है वो अपने क्रूरता के लिए बहुत ही फेमस थे एक समय में, तो वो गए और क्या किए भाई, काट पीट मचाए और आपका कश्मीर का जो है आपका जितना भी विद्रोह था उसे बंद किए और आपका वापस आ गए पिताजी के पास, बोले सब ठीक हो गया है पिताजी, ठीक है। तो ये कैसे संभव हो गया भाई? तो बोले अब तो कोई विद्रोह करने वाला बचा ही नहीं, सबको मैंने मतलब टाटा बाय बाय कर दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से समझ सकते हैं। अब जो है क्या हुआ कि यहाँ एक शहर है जिसका नाम है श्रीनगर, ठीक है, जम्मू कश्मीर की राजधानी है, ठीक है। भूगोल वाला क्लास जो छात्र नहीं देखा होगा जरूर जाके देखे, ठीक है। राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों का सामान्य परिचय में सारा चीज़ डिटेल दिया हुआ है इसमें। तो श्रीनगर, तो श्रीनगर किसने बसा है? अशोक ने बसा है, ठीक। उसके बाद याद रखिएगा, अगर कहा जाए परंपरागत रूप से तो अगर प्रशासन किसी को मिलता है तो वो किसे मिलना चाहिए था? आपका सुसीम को। लेकिन सुसीम को नहीं मिला, किसको मिला? अशोक को मिला। तो जिसके बारे में आज अच्छी तरीके से हम पढ़ेंगे, यहाँ आगे बढ़ते हैं, ठीक है। उसके बाद बृहद्रथ आते हैं, आखिरी वाला राजा। हमेशा बोलता हूँ कि क्या रहते हैं, थोड़े से मतलब कमज़ोर रहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। अब बढ़ते हैं हम आगे, ठीक है। ओहो माइक फंस गया, थोड़ा क्षमा चाहूँ मुझे, है ना। उसके बाद देखिए, अब यहाँ हमें पढ़ना है कि अशोक के बारे में जानकारी बेसिक, देन शिलालेख, अभिलेख से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनसे सारी चीज़ें हम करेंगे। आइए, तो अशोक का जन्म लिखा होगा भाई, ठीक, नहीं दिखा है, चलो कोई बात नहीं। 304 बीसी में अशोक का जन्म हुआ, ठीक है। 273 बीसी से 232 बीसी तक के इनका शासन रहा, ठीक है। इनका राज्याभिषेक हुआ 269 बीसी में, ठीक है। शासन ये है कि इस समय बिंदुसार की मृत्यु हो गई थी और जो है आपका दो सौ, दो सौ तिहत्तर बीसी में इनको प्रशासन मिला, लेकिन उस, लेकिन उसके जो है 269 में इन्होंने अपना राज्याभिषेक कराया, ठीक है। राज्याभिषेक कैसे होता है देखे होगे, ठीक है। भल्लाल देव बाहुबली वाला क्षेत्र, ठीक है, अमरेंद्र बाहुबली यानी मैं, बाहिष्मती की ऐसे मतलब पिक्चर देखने मत भिड़ जाना भाई, ठीक है। तो अब अशोका से भी पिक्चर है शाहरुख खान का, ठीक है, तो कारुआ की जब पढ़ेंगे तो उससे रिलेट करेंगे, लेकिन पिक्चर देखने नहीं भिड़ना, छोटा सा जो है फॉर्मेट देख लो यूट्यूब से, वो चलता है, ठीक। तो राज्याभिषेक कब कराया? 269 बीसी में। देन उसके बाद आठ वर्ष के बाद आपका कहाँ आक्रमण कर दिया? कलिंग में। और एक बात मैंने बताई है हर्यक वंश, सॉरी आपका नंद वंश जब मैंने पढ़ा रहा था आप लोगों को कि कलिंग में सबसे पहले आक्रमण करने वाला राजा था महापद्मनंद, जिसकी जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होती है? हाथी गुफा अभिलेख, खारवेल की हाथी गुफा अभिलेख से हमें इसकी जानकारी प्राप्त होती है। तो वहाँ जो है आपका अशोक ने भी जो है आक्रमण किया और कलिंग में आक्रमण जब किया तो वहाँ इसकी सेना ने जो है त्राही त्राही मचा दिया। वहाँ का जो, वहाँ की स्थिति जो है, कलिंग की स्थिति इस प्रकार से हो गई कि साथियों याद रखना है कि अशोक जब वहाँ पहुँचे तो उन्होंने अपना तलवार छोड़ दिया।
बोले भाई अब नहीं हो पाएगा मेरे से। तो बोले क्यों भाई क्या हो गया ऐसे करके। तो देखिए वहाँ ना बड़े बुज़ुर्ग हो गए, महिलाएं हो गई, बच्चों, इवन किसी को नहीं छोड़ा गया। वहाँ बताया जाता है, ऐसा दृश्य बताते हैं इतिहासकार, कहानी लिखने वाले, कि वहाँ की नदियाँ भी लाल हो गई थी। ठीक है, तो चलो उसमें नहीं जाते हम, हम आते हैं अपने टॉपिक में। पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से अगर समझें तो आठ वर्ष बाद टू सौ दो सौ इकसठ बीसी में क्या हुआ, कलिंग में आक्रमण हुआ और वहीं जो है आपका अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ और उन्होंने आपका बौद्ध धर्म धारण कर लिया। ठीक, इतना कहानी याद रखना है। देन बिंदुसार उनके पिता है, सुभद्रांगी, सुभद्रंगी लिखा गया है, सुभद्रांगी हो गई है, सुभद्रांगी, सुभद्रांगी उनकी माता रही है। पहली पत्नी देवी, दूसरी पत्नी कारुवाकी। तो कारुवाकी बताया कि अशोका पिक्चर शाहरुख खान वाली है, कोई हीरोइन का नाम है याद नहीं आ रहा है, क्षमा चाहूँगा, पिक्चर देख लीजिएगा द अशोका का, थोड़ा सा गाना वाना देख लीजिएगा या आपका थोड़ा सा सीन देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा। मूवी देखने नहीं मिल जाना है, परीक्षा को उपयोगी चीज़ें बस याद रखनी है, ठीक है, ताकि हमारा पेपर हॉल में हमारा दिमाग से प्रेशर मेंटेन मतलब हल्का हो। ठीक है, तो करुआ की दूसरी पत्नी थी, ये ऐसा पूछा गया है इसलिए रखा गया है, वैसे अशोक की बहुत सारी पत्नियां थी। ठीक है, उसके बाद पुत्र है महेंद्र और संगमित्रा। यही जो पुत्र और पुत्री जो है महेंद्र और संगमित्रा को आ, मतलब आपका क्या नाम है भाई, अशोक, अशोक जो है वो आपका बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए कहाँ भेजे थे, श्रीलंका भेजे थे। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं आइए। ठीक है, और याद रखना क्या है, अभिषेक, राज्य अभिषेक, राज्य अभिषेक लिखाया होगा वहाँ, ठीक है, टाइप मिस्टेक हो गया होगा कुछ। तो राज्य अभिषेक के आठवें वर्ष में कलिंग में आक्रमण किया। कारण क्या क्या हो सकता है कलिंग में आक्रमण का, तो हाथी, हाथी जो है सबसे बड़ा कारण रहा है युद्ध का कलिंग में पहुंचने, क्योंकि वहाँ हाथी बहुत प्रसिद्ध थे। तो हाथी जो था वह उस समय की स्थिति के अनुसार जो है एक बहुत ही मतलब युद्ध के लिए बहुत ही आपका बेहतरीन चीज़ें थी। ठीक है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं। क्षमा चाहूँगा, थोड़ा सा गर्मी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देन उसके बाद है आपका कलिंग की राजधानी कोसली थी, नंदराज वहाँ के राजा थे, शासक उस समय नंदराज थे। कारण बताया मैंने कि, कि हाथी हो गया और आपका पूर्वी तट वाला क्षेत्र था, तो कोस्टल एरिया भी किसी न किसी प्रकार का मगध साम्राज्य को चाहिए होगा। जैसे कि chandragupta maurya की जानकारी मिलती है रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से, तो वैसे ही जो है पश्चिमी तट तो पहले कब्जे में था, लेकिन आपका पूर्वी तट भी है जो कब्जे में आ गया, आ गया उससे। ठीक है, तो अशोक ने कलिंग विजय के पश्चात निग्रोध की, मतलब निग्रोध उनके भतीजे थे और उनके भतीजे के मतलब संपर्क में आके उन्होंने बौद्ध धर्म धारण किया। और लेकिन अगर पूछ दिया कि बौद्ध धर्म की शिक्षा किसने दी अगर अशोक को, तो आपका उपगुप्त ने उन्हें शिक्षा दी। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। किसके प्रभाव में आकर अशोक ने बौद्ध धर्म धारण किया, तो याद रखिएगा निग्रोध। लेकिन किन किसने जो है बौद्ध धर्म की शिक्षा प्रदान की, तो उपगुप्त ने। इस प्रकार से याद रखना है। धम्म महामात्र, अब ये क्या लिखा है भाई, कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, तो याद रखना है कि अशोक जो है सभी धर्म के प्रति सहिष्णु थे और सभी धर्म के देख रेख के लिए, कंसेप्ट सिर्फ इतना ही याद रखना है, सभी धर्म के देख रेख और सभी धर्म का जो है समान व्यवस्था की वजह से के लिए और आपका सभी धर्मों के सम्मान के लिए एक व्यक्ति को नियुक्त किया जिसे क्या बोलते हैं, धम्म महामात्र नाम उनका पड़ा। ठीक है, सभी मतलब किसी प्रकार से कोई भेदभाव ना, भेदभाव ना हो। इवन ये जो है आपका आ, क्या कहना चाहिए आपका जो अभी नेशनल पार्क, सॉरी नेशनल पार्क बोलता हूँ आपका, हॉस्पिटल्स होते हैं ना, तो पशु पक्षियों के लिए भी तक के जो है हॉस्पिटल खुलवाया था अशोक ने, ठीक है। इसकी जानकारी मिलती है, आगे पढ़ेंगे अपन, ठीक है। तो अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए अपनी पुत्री और पुत्र को कहाँ भेजा आपका, श्रीलंका, ठीक है। उत्तरदायी उत्तराधिकारी कौन कौन हुआ, तो 232 में इनकी मृत्यु हो गई। उसके बाद बृहद्रथ याद रखना है, अंतिम शासक, उससे ज़्यादा याद नहीं रखना और कोई पूछता नहीं है। अभिलेख याद रखना है तो अभिलेख से तीन पॉइंट याद रखना जरूरी है भाई। भारत में जो भी अभिलेख मिलेगा वो रहेगा आपका ब्राह्मी लिपि में, पाकिस्तान में जो भी अभिलेख मिलेगा वो मिलेगा खरोष्ठी लिपि में। उसके बाद जो है आपका अफगानिस्तान वाले क्षेत्र में अगर ऊपर जाते हैं तो आपका अरामाइक लिपि में मिलेगा उसके उनके अभिलेख, और आपका ग्रीक में मिलेगा ग्रीक अभिलेख। इस प्रकार से याद रखना है। तो मानसेरा और शहबाजगढ़ी अभिलेख जो है खरोष्ठी लिपि में, ठीक। उसके बाद दो भाषी लिख अगर अभिलेख कहा जाए कि दो भाषा का अभि, किस अभिलेख में दो भाषा का प्रयोग किया गया है तो आपका सरेकुना अभिलेख जो कि कंधार में है, ठीक है। सर्वप्रथम खोज 1750 में टेफेंतलर ने की थी। और अगर कहेगा कि सबसे पहले किसने अशोक के अभिलेख को पढ़ा तो याद रखिएगा जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले अशोक के अभिलेख को पढ़ा अठारह में। ये सारी चीज़ें याद रखनी है, आगे बढ़ते हैं ये। उसके बाद याद रखना है ये रहा अशोक के सारे शिलालेख अभिलेख वगैरह से रिलेटेड सारी चीज़ें, तो इतना सारा याद करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें कुछ चीज़ पढ़ेंगे जिससे कि आप उतनी सारी चीज़ें पूछी जाती है, जिसको याद कर सकता है वो बढ़िया अच्छे से मैपिंग करे और अपने रूम में चिपका के अच्छी तरीके से पढ़ते रहे भाई, ठीक है। ठीक है, थोड़ा सा क्षमा चाहूँगा छात्रों। उसके बाद यहाँ देखो, आइए यहाँ याद रखने वाली क्या क्या चीज़ है। देखो गुर्जरा दिख रहा होगा, ये रहा गुर्जरा और मास्की कर्नाटक में, ठीक है। इसमें साफ साफ सुव्यवस्थित और स्पेसिफिक मतलब अगर कहा जाए क्लियर नाम अशोक का किसमें दिखाई देता है तो आपका किसमें दिखता है, गुर्जरा और मास्की में। और भबरू अभिलेख जो कि राजस्थान में है, यहाँ दिखाई दे रहा है, इसमें जो है राजा अशोक मतलब आपका अशोक को सम्राट के रूप में प्रदर्शित किया गया है या samrat ashoka का उल्लेख है। और क्या नाम रहा है भाई इसमें याद रखना है, देवनाम, देवनाम लोक, देवनाम प्रिय अशोक, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। कभी-कभी थोड़ा सा निकल जाता है। देन उसके बाद बहुत सारे अभिलेख हैं जिसके बारे में आइए चर्चा करते हैं, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे मैप में अच्छी तरीके से बना लीजिए। स्तंभ लेख के बारे में पढ़ें, ठीक है। तो देखो दो स्तंभ लेख याद रखना है, टोपरा और मेरठ अभिलेख। जो टोपरा जो है हरियाणा में रहा है और मेरठ जो है, मेरठ अभिलेख जो है वो मेरठ में रहा है। तो वो उसको जो है फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक क्या करा, उसको लेके चले गया दिल्ली, ठीक है। तो आपका इस प्रकार से याद रखना है। तो प्रयाग स्तंभ, ठीक है, तो कहाँ गया, टोपरा है और ये मेरठ हो गया, ठीक है, फिरोज शाह तुगलक ले गया। अब इसका देखा देखी आपका अकबर यहाँ दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अकबर ने कौन सा कौशाम्बी अभिलेख जो कि कहाँ है, प्रयाग स्तंभ लेख कहते हैं जिसे, उसको लेके चले गया जो है इलाहाबाद, ठीक है, अकबर ने। उसके बाद याद रखना है लौरा अरेराज, लौरा नंदन और लौरा रामपुरवा, ठीक है, रामपुरवा अभिलेख, ठीक। मोर की मोर का अगर पूछेगा तो दृश्यम कहाँ मिलता है, तो आपका लौरिया नंदनगढ़ में, चंपारण बिहार में। तो इस प्रकार के तथ्य याद रखना है, स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, इसे पढ़िए। लघु शिलालेख देखें <clears throat> तो लघु शिलालेख बहुत अनिवार्य है हमें याद रखना, ठीक है। अब देखो <clears throat> सबसे पहले रूपनाथ जो कि है आपका मध्य प्रदेश में, गुर्जरा और मास्की जो मैंने बताया आपको, गुर्जरा और मास्की, गुर्जरा कहाँ है मध्य प्रदेश में, मास्की कहाँ है कर्नाटक में।
ठीक है, तो उसके बाद इस प्रकार के तथ्य याद रखना है, इसे याद रखना अनिवार्य है। एकदम वन लाइनर फैक्ट से सारी चीजें रखाए हुए हैं जो कि क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है, और जो पूछे जा सकते हैं। आइए अब जो है प्रश्न करते हैं। प्रश्न क्रमांक प्रथम पहला है हमारा, भारत का प्रथम अस्पताल एवं औषधि बाग निर्माण करवाया। India's first hospital and medical garden was built by, किसने किया? ओके ठीक है, तो किसने किया भाई? अशोक ने, मैंने बताया था। ठीक है, तो अशोक जो है इतना जो है इसका धर्म मतलब हृदय परिवर्तन हो गया कि सभी वर्ग के ऊपर जो है ये ध्यान देने लग गया। ठीक है, आगे बढ़ते ऐसी कहानी सुनते सुनते याद करते जाओ। किसने सहिष्णुता, उदारता, करुणा कर, करुणा के त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की? ठीक है, तो याद रखिएगा भाई, बता रहा हूँ हृदय परिवर्तन हो गया तो इतना भारी भारी वर्ड आ रहा है, तो याद रखिएगा कौन हो गया आपका? अशोक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये अशोक के निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख होता है? याद रखिएगा अशोक का टोटल जो है चौदह वृहत इस आपका अभिलेख है और सात लघु अभिलेख है, शिलालेख है। ठीक है, तो इसमें ये चौदह वाले में से है ना, तो थर्टीन में आपका कलिंग युद्ध के बारे में दिया हुआ है। और याद रखिएगा सेकंड वाला जो है जिसमें आपका चेर चोल पांड के बारे में जानकारी दी है, तो इसे याद रखना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अशोक ने बौद्ध होते हुए भी हिंदू धर्म में आस्था नहीं छोड़ी, इसका प्रमाण है उनका नाम। क्या नाम है उनका? देवनाम प्रिय की उपाधि। ठीक है, सभी धर्म के प्रति सहिष्णु थे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस स्रोत में अशोक राज्यकाल में तृतीय बौद्ध समिति या संगीति होने का उल्लेख मिलता है? तो आपका अशोक के अभिलेख में तो नहीं मिलता है, दीपवंश में मिलता है, महावंश में मिलता है, दिव्यवादन में नहीं मिलता। तो ये हो जाएगा दो और तीन। दीपवंश और महावंश में जानकारी मिलती है कि आपका मोखलीपुत्र, सॉरी हाँ मोखलीपुत्र गोसाल, सॉरी क्षमा चाहूँगा जी, क्या नाम था उसका, ऐसी कुछ था ना, मोगलीपुत्र तीस, मोगलीपुत्र तीस जो थे वो आपका इस समय के क्या थे, अध्यक्ष थे तृतीय बौद्ध संगीति की, जिसको किसने करवाया था, राजा अशोक ने। और इसी समय जो है अभिधम्म पिटक की रचना की गई थी। ठीक, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित मौर्य शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। ओके ठीक है, chandragupta maurya तो जैन धर्म के थे, आजीवक संप्रदाय के बिंदुसार थे, अशोक थे, बिल्कुल सही है। तो दो किस्में दिखाई दे रहा है, एक दो एक दो एक दो तीन तीन में दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब ये तो हो ही नहीं सकते, तो एक नहीं हो सकता, तीन तीन चार नहीं हो सकता, तो कौन सा हो जाएगा भाई आपका, दशरथ भी होगा, तो दो तीन आंसर हो जाएगा। तो ऐसे भी आंसर लगाना है, दशरथ के बारे में जानकारी नहीं मिलेगी। अब दशरथ के बारे में जानकारी इसलिए नहीं मिलेगी कि आपका बौद्ध रामायण के अंतर्गत इनकी कहानी पढ़ी जाती है, जिसको प्रतियोगी परीक्षा में पढ़ने वाला बच्चा तो नहीं करता होगा। लेकिन सेंस ऐसे लगाना है कि बिंदुसार और chandragupta तो नहीं मालूम है, हो ही नहीं सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि हमने पढ़ा है बिंदुसार जो है आपके आजीवक संप्रदाय के थे और जो जैन धर्म के कौन थे आपके chandragupta maurya. ठीक है, अब ये मत बोल देना सर वहाँ लिखा है सिर्फ chandragupta, तो chandragupta विक्रमादित्य भी हो सकते हैं। ठीक है, देखो भाई थोड़ा सा सेंस लगाना है दिमाग में, पेपर में रिस्क भी लिया जाता है, ठीक। आगे बढ़े, और नहीं लेना है तो क्वेश्चन को छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं। रज्जुक थे, याद रखिएगा, ये आप मौर्य प्रशासन से रिलेटेड प्रश्न है, कोई बात नहीं, इसमें आ गया है तो मौर्य शासन के अधिकारी थे, ठीक है, इतना याद रखना है, बाकी प्रशासन वाले क्षेत्र में पढ़ेंगे अपन इसके बारे में। आगे बढ़ते हैं, सारनाथ स्तंभ का निर्माण किया था, किसने किया था सारनाथ स्तंभ का निर्माण? आपका samrat ashoka ने। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक 20 है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। ओके ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले इधर देख लें, क्या था आपका कौशाम्बी स्थान और स्मारक। ओके, ये थोड़ा टफ क्वेश्चन है, एकदम कंफ्यूज नहीं होना है इसमें, दिमाग लगा के बनाना है, इसको याद कर लो। जैसे कि आपका बहुत सारे प्रश्न इस प्रकार से देखने को मिलते हैं, तो इस प्रकार के तथ्य भी याद रखना जरूरी है। एक्सेप्शनल क्वेश्चंस होते हैं, अपवादित क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन याद करना अनिवार्य है। आइए इसे बनाते हैं कुछ इस प्रकार से। पहला दिख रहा है कौशाम्बी, ठीक है, तो कौशाम्बी जो है वो आपका घोषितराम, घोषिताराम मठ से संबंधित है, स्मारक बना हुआ है कौशाम्बी के लिए, तो ये याद होगा। एक और टू कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है, ये हो गया भाई, ये हो गया, ठीक है। कुशीनगर में याद रखना है आपका, थोड़ा दूर से देखता हूँ भाई, इधर फोकस नहीं हो पा रहा है। कुशीनगर रानाभर स्तूप, ये सही होगा इसका, रानाभर स्तूप कुशीनगर में कौन सा दिख रहा है आपका, तीन टू थ्री, ओके, तो ये हो जाएगा इसका। इसका डिटेलिंग आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं, गूगल सर्च कीजिए, सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। तो क्या हो जाएगा आपका सारनाथ का धमेक स्तूप और श्रावस्ती का हो जाएगा सहेत महेत, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न है हमारा, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा। अशोक के शिलालेखों में अगर प्रयुक्त लिपि कहा जाएगा तो ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि और अरामाइक लिपि, ग्रीक लिपि मैंने बताया। लेकिन अगर भाषा कहेगा तो याद रखना है प्राकृत भाषा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा अशोक कालीन अभिलेख खरोष्ठी लिपि में? ओके, अभी बताया था कौन कौन सा आपका, शहबाज गढ़ी और आपका मानसहरा, ठीक है। बाकी सब क्या होगा खरोष्ठी, जब ये इससे भी सेंस लगा सकते हो, मेरठ भारत में, कालसी भारत में, गिरनार भारत में, तो आपका सब क्या काहे में होगा आपका ब्राह्मी लिपि में। और ये हो गया शहबाजगढ़ी खरोष्ठी लिपि में। आगे बढ़ते हैं, आइए अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किस किसने होगा भैया ना, किसने पढ़ा था? बताया कि जेम्स प्रिंसेप ने जो है सबसे पहले अशोक के अभिलेख को पढ़ा था। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाईं ओर से बाईं ओर, मतलब कि आपका राइट टू लेफ्ट, ओके, दाईं ओर से बाईं ओर आपका पढ़ते हैं, ठीक है भाई। कौन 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 सा लिखते हैं, हिंदी लिखते हैं, इंग्लिश लिखते हैं, ठीक है। अब इसमें से कौन सा होगा, तो इसमें से होगा खरोष्ठी लिपि, ठीक है। बाकी अरबी कहा जाए तो आपका, क्षमा चाहूँगा, लेफ्ट टू राइट, और आपका उर्दू भी लिखा जाता है किससे, लेफ्ट टू राइट, ठीक। इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक चौदह है, निम्नलिखित में से किस एक अभिलेख में अशोक ने व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिलता है? बताया था ना, गुर्जरा और मास्की व्यक्तिगत नाम मिलता है, भभरू से क्या मिलता है, samrat ashoka की जानकारी मिलती है, तो यहाँ कहीं ना कहीं गुर्जरा मास्की होगा। ये रहा आपका मास्की, आंसर होगा इसका। अगला बढ़ते हैं, निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का नाम उल्लेख हुआ है? फिर से दोहरा दिए क्या वाला क्वेश्चन, कोई बात नहीं, नहीं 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 अलग है। निम्नलिखित अभिलेखों में से किस में किसमें अशोक का नाम उल्लेख हुआ है? ठीक है भाई, तो कौन सा होगा? गुर्जरा मासवी, ठीक है, उसी का भाई है, बताया मैं, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है हमारा पिछली कक्षा में पूछा गया प्रश्न। बहुत सारे बच्चों ने बहुत सही आंसर दिया, मैं उनका उज्जवल भविष्य के लिए बहुत ही आपका दुआ करता हूं उनके लिए कि वो निरंतर जो है इसी प्रकार से मेहनत करते रहें, ठीक है। उसके बाद है गुजरात chandragupta maurya के साम्राज्य में सम्मिलित था, यह प्रमाणित होता है रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है। आज का प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, निम्नलिखित में से किस दक्षिण राज्य का उल्लेख अशोक के अभिलेखों में नहीं नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है, ये तथ्य मैंने बताए हैं और याद रखना है छात्रों, आंसर देना अनिवार्य है, ठीक है। तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।